इंतर्गत सिकिदरी पनविजदी योजना में मरमत अनुरक्षन का जो काम दो धाई करोड रुपे में होना चाहिए था उस काम के लिए आदेश दिया गया 24 करोड रुपे का और वह काम भी पूरा नहीं हुआ घटिया काम हुआ यह मामला मैंने मई 2012 में उठाया था तब से उठा रहा था रास्पति सासन में जांच का आदेश हुआ भारत सरकार को लिखा गया केंद्रिय विदूत परादिकार ने इसकी जांच किया जांच की रिपोर्ट आ गई है जांच की रिपोर्ट मैं मैं से जारखंड सरकार में करवाई कराएंगे तो मैंने इसे अमरूत किया है और 15 दिन का समय दिया है वैब इसकर्मा आप पूजा कि पहले तक तो इस काम को करा दिजिए और नहीं कराईएगा तो फिर हम लों को प्रयत्न करना पड़ेगा कि ये काम हो आपके माधन से हो या आपके अलावे CBI से हो बिजली में सुधार नहीं हो रहा है और दूसरी तरफ बिजली विभाग लूट का अखाड़ा बना हुआ है तो इसी मामले को मैंने आज प्रेस मीडिया के सामने रखा है उन्हीं घोटाला सामने आ गया है हमने मई 2012 में ही शारे सबूत उस समय की सरकार गोजी दिया उसके बाद दिसंबर तक मैंने पाँच चिठियां लिखी पाँच बार और नहीं सबूत दिये राश्पति सासन में जाश के लिए भारत सरकार को कहा गया भारत सरकार ने किंद्री अभी दुधर अधिकार से जाश कराया जाँच में हमनों के सभी आरोप सही सावित हो गए हैं कि 2.5 करोड का काम 24 करोड में दिया गया है 4 करोड रुपया बिना किसी पाएंग गारंटी के एडवांस कर दिया गया है जो काम होना था वो काम नहीं हुआ है 14 काम का प्राकलन बनाया था सिकेजरी के इंजिनेरों ने उसी काम को तोड़ कर 35 काम कर दिया गया है उसमें से भी जो एक बड़ा काम था वो काम नहीं हुआ है काम होने में देरी हुई जेड़ महिने की जिसके कारण करीब 40 करोड रुपया बिजली बोड को बिजली का उतका आदम ठप रहने के कारण हुआ ये सभी बात उसने स्वीए के तीन से रस्की जांच समीति ने मांग लिया तो उस जांच समीति के रिपोर्ट के अधार पर दोसी के खिलाब करवाई हुने इच्छे भेर भारत सरकार की संस्था है भारत है भी इलेक्ट्रिकल्स और बिजली बोड जारखंड सरकार का है तो एक लूट करने का नया सिल्सिला चला है कि भारत सरकार के किसी उतकरम को काम दे दीजे और जितना मांगे उतना काम दे दिया और कहिए कि पैसे का ट्राइजेक्शन तो जारखंड सरकार और भारत सरकार के उतकरम के बीच में होई है तो जो काम 24 करोड में आदेश दिया गया उसी काम को भेल ने 15 करोड में एक नीजी पार्टी को दे दिया तो ऐसे ही 8,6,9 करोड रुका भेल ने पचा लिया तो भारत सरकार के जो संस्थान हैं वे CBC के गाइड लाइन से बढ़े हैं और जाच में भी साविता हो गया है कि CBC के जो गाइड लाइन है उनका भी उलंगन भेल ने किया है तो भारत सरकार की संस्थाएं राजी के काम में इस तरह से मुनाफ़ा खोरी कर रही है और भ्रस्टाचार को बढ़ावा दे रही है उसका यह कुदारण है आज पूरे भारत की अर्थव्योस्था खराब होने का बड़ा कारण माना जा रहा है कि विदे से या बैंक से या कहीं से हमने रिंड लिया सो रुपे का काम कराने के लिए उसके बढ़े काम पर रहा है 40 रुपे का और बाकी 60 रुपया डर्टी बनी हो गया रस्टाचार का गा धन हो गया तो इसके कारण से काम कम खर्च जादा और यह उसका एक उधार्ण है इसलिए हमारे रखोड़े के अर्थवे विद्वे उस्था की खस्ता हाल इस्तिति जिन कारणों से है उसी तरह का यह काम है ने नाम हमकरों का बिजली बोट के सारे पदाती कारिये बोर् में मेंबर्स होते हैं इसके लिए जिमेदार है और हम यही कहा था कि इसी तरह का काम और जगों पर हुआ है जहां काफी कम पैसे में हुआ है उसका उदारण में ने दिया था C.E.A. ने भी पूरी जांच नहीं किया है इसकी पूरी जांच अगर हो तो और नए तर्थ निकलेंगे मगर C.E.A. ने जितनी जांच किया है वही जांच यह साबित करने के लिए परयाप्त है कि इस मामले में बड़ा बस्ताचार हुआ है और आज के खजाना की लूट कुई C.E.A. ने तो सारे काग्यात दिया है और C.E.A. इसकी जांच कर रही है जांच करके C.E.A. ने कोई निसकर्स निकाला मगर उस निसकर्स को दबा दिया गया C.E.A. में इसलिए C.E.A. के खिलाफ हम सेंटर विजिनेंस कमिशन में जाएंगे कि C.E.A. को करवाई जो करनी शेयती है और किस कारण से करवाई अब तक C.E.A. ने किया नहीं सारे काग्यात उसके पास हैं इसकामनों को भी सबूत है इसलिए हमने हमने खिलाफ जी से कहा है अशने किया नहीं से किया नहीं जाएंगे